दोस्तों बहुत सारे मैसेजेस वगैरह आते रहते हैं कि फेसबुक हैक हो चुका है, उसे रिकवर करना है। तो मैं आपको बता दूंगा, सबसे पहले तो एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप हमारे instagram पर आते हो तो मैं कभी भी किसी लोगों से यहां पर आईडी पासवर्ड नहीं मांगता हूं। एक चीज़ याद रखना, अगर कोई आईडी पासवर्ड मांग रहा है तो प्लीज़ आईडी पासवर्ड आप किसी को भी मत दे दिया करो गाइज, ओके। क्योंकि रिकवर करने के लिए आईडी पास की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस आईडी दे दो काम हो जाता है, पासवर्ड आपको देने की ज़रूरत नहीं होती। बट मैं आपको बता दूंगा, कोई भी इंसान आपका आईडी जो है यहाँ पर रिकवर नहीं कर सकता जब तक आप नहीं चाहोगे। आपके फ़ोन में ही ये फीचर्स होता है जो कि आप रिकवर कर सकते हो। कैसे रिकवर करना है वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा। बहुत सारे मैसेजेस वगैरह यहाँ पर आते रहते हैं टेलीग्राम पे, सॉरी और टेलीग्राम पे और instagram पर बहुत सारे मैसेजेस आते रहते हैं। तो यार देखो, सबसे पहले तो कुछ स्टेप्स बता रहा हूँ, उन स्टेप्स को फॉलो करना है अगर आपको अपना आईडी रिकवर करना है। सबसे पहले तो सुन लो, किसी को भी आईडी और पासवर्ड नहीं देना है दोस्त, एक चीज़ याद रखना, ओके। अगर आप आईडी पासवर्ड दोगे तो आपका आईडी चला जाएगा हमेशा हमेशा के लिए। सेकंड चीज है, यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले Recover Page के नाम से आपको एक लिंक देखने को मिलेगा। ये जो देख रहे हो ना, M dot Facebook dot com help, तो आपको इस लिंक पर क्लिक कर देना है दोस्त। मैंने इसके बारे में पहले भी बताया था, जैसे ही आप यहाँ पर आओगे ना, डायरेक्ट आप लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। आपके प्रॉब्लम्स जो भी है रहे, वीडियो को पूरा देख लेना, हो सकता है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और अगर आपने आइडेंटिटी वेरिफिकेशन भी कर लिया तब भी नहीं आया है, तब भी वीडियो को पूरा देखना। आपको सबसे पहले तो सपोर्ट इनबॉक्स का ऑप्शन आता है, सपोर्ट इनबॉक्स पर आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे। सॉरी मैंने यहाँ पर कुछ और कर दिया, तो यहाँ पर मैं बैक करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करोगे ना तो आपको सबसे पहले तो सपोर्ट इनबॉक्स पर क्लिक करना है। सपोर्ट इनबॉक्स पर क्लिक करोगे तो सबसे पहले यहाँ पर वो ऑप्शंस नहीं आ रहे हैं जो आना चाहिए था, वो फिलहाल यहाँ पर जो ऑप्शंस नहीं आ रहा है। मैनेजिंग योर अकाउंट है तो मैनेजिंग योर अकाउंट पर क्लिक कर देना, ओके। मैनेजिंग योर अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन एंड पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर क्या करना है, आपको हेल्प वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है recover guys, okay, recover hacked, okay ना, यहाँ पर रिकवर hacked. जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ बन के आएगा, देख सकते हो पहले नंबर पर ही recover your account if you think your Facebook account hack, तो आपको इस वाले पे चले आना है। यहाँ पर जैसे ही चले आओगे तो आगे आपको क्या करना है, यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देनी है दोस्त। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड पर आप लोग क्लिक करोगे ना तो डायरेक्टली आप यहाँ पर चले आओगे। यहाँ पर आने के बाद मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले पहले नंबर पर क्लिक करना है। पहले नंबर पर क्लिक करोगे, I can't log in यहाँ पर नीचे में सेलेक्ट करना है, ये जो आप लोग देख रहे हो ना, I can't log in select करना है, ओके। उसके बाद यहाँ पर आओगे तो आपको पूछा जा रहा है do you have access the phone number और Email Id, तो आपको यहाँ पर ये वाला no I don't have access email ID वगैरह, तो आपको ये सेलेक्ट करना है। जैसे ही ये सेलेक्ट कर लोगे ना तो आपके सामने ये वाला एक लिंक देखने को मिलेगा, Facebook dot com log in और स्लैश आइडेंटिटी। तो यहाँ पर से आपको आगे का स्टेप करना है, आइडेंटिटी पर क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप आइडेंटिटी पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर तो सबसे पहले आपको अपना आईडी ढूंढना है। जो भी आपका आईडी है ना आपको यहाँ पर से फाइंड कर लेना है। जो भी आपका आईडी है आपको यहाँ पर से फाइंड कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं अपने यहाँ पर नाम लिख देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर चलो यार मैं नंबर से सबसे पहले तो आप लोग नंबर ट्राई कर लेना, अगर नंबर से हो जाता अच्छी बात है, नंबर से नहीं होता तो नीचे में यहाँ पर नेम का ऑप्शन आ रहा है तो नेम वाले पे क्लिक करना और यहाँ पर आप लोग नेम लिखना है। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं सन्नी कुमार लिख दे रहा हूँ। ओके ना, क्योंकि मेरा जो फेसबुक आईडी है सन्नी कुमार के नाम से है, तो यहाँ पर सन्नी कुमार मैंने लिख दिया। Email Id आप लिख सकते हो अगर आपको याद है, आपको से दूसरा वाला भी Email Id है तो आप यहाँ पर लिख देना, सर्च कर लेना है दोस्तों के। ये चीज़ें तो नॉर्मली हर कोई कर लेता है। जैसे ही आप सर्च करोगे ना तो आपका आईडी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। याद रखना दोस्त, आपका आईडी यहाँ पर आना चाहिए, चाहे तो आप Email Id से ढूंढो या फिर नेम से ढूंढो या फिर Phone Number से ढूंढो, आपका जो आपका अकाउंट है यहाँ पर शो करना चाहिएगा। जो कि आपका अकाउंट कैसे भी हो आप यहाँ पर अकाउंट शो करोगे, आप कोई ना कोई आप यहाँ पर उपाय कर लेना। Phone Number आप बहुत बार ट्राई करोगे ना, दस बार बीस बार, तो आपका आईडी एक बार ना एक बार आ जाएगा। ओके ना, तो फिलहाल मेरा जो नाम है यहाँ पर देख सकते हो, नेम जो है सनी कुमार, मेरे पहले नंबर पर ही मेरा आईडी आ रहा है। ओके, तो इस आईडी पर क्लिक करता हूँ। इस आईडी पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो डायरेक्टली हम यहाँ पर चले आए हैं। ओके, यहाँ पर आने के बाद क्या पूछा जा रहा है कि we we can send your login code. यहाँ पर जो Email Id है इस वाले Email Id पे आपको कोड भेजा गया है। तो यार मेरे पास तो Email Id है नहीं क्योंकि हैक हो चुका है। ओके, मान लो मेरा आईडी हैक हो चुका है, तो यार देखो मैं यहाँ पर कोड तो डाल नहीं सकता, तो कंटिन्यू नहीं करना है दोस्त। ट्राई अनदर वे का ऑप्शन है तो ट्राई अनदर वे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर Email Id पर कोड भेजना है या फिर नहीं, या फिर आप पासवर्ड डाल के आप आगे बढ़ना चाहते हो। तो मेरे को तो दोनों चेंजेस हो गए हैं क्योंकि Email Id, Phone Number और पासवर्ड सब कुछ चेंज कर दिया गया है। तो आपके पास क्या करता है गाइज, यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा no longer have access to these. यहाँ पर आपका ना मोबाइल नंबर, ना मोबाइल नंबर है, ना Email Id है, ना पासवर्ड है आपके पास। तो आप लोग करोगे क्या, नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा no longer have access to these, इस वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप यहाँ पर चले आओगे। यहाँ पर आने के बाद सीधा सा मेंशन किया गया है I have lost access to my login details. तो यहाँ पर आपको नीचे स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो अपलोड आईडी का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, आपका जो नेम है ना वो यहाँ पर लिखना है। जो भी आपके फेसबुक पर या फिर आधार कार्ड पर नेम है वो यहाँ पर लिखना है और आधार कार्ड यहाँ पर को आपको फ़ोटो क्लिक कर लेना है, आगे का आपको फ़ोटो क्लिक कर लेना है, फ़ोटो क्लिक करके आपको सीधा से यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद नीचे सेंड कर देना है। अब यहाँ पर कई सारे लोग क्या करते हैं ना कि अपना आधार कार्ड जो यहाँ पर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन आपसे मांगा जाता है, कई सारे लोग जो है आधार कार्ड भी यहाँ पर डाल देते हैं, यहाँ पर भेज भी देते हैं, बट फिर भी उसका आईडी जो है हैक से वापस नहीं आता। तो एक चीज़ आप लोग समझ लो गाइस, अगर आपके आधार कार्ड में कुछ और नाम है और आपका फेसबुक में कुछ और नाम होगा तो आपका आईडी रिकवर नहीं होगा, एक चीज़ याद रखना, ओके ना। देखो आपका हैक होने के बाद नेम चेंज कर दिया गया, कोई मैटर नहीं करता। पहले आपका जो नाम था अगर आपका आधार कार्ड से मैच करता है तो आपका आईडी 100% रिकवर हो जाएगा, अगर सेम नेम रहा तो। अगर आपका फेसबुक में नेम चेंज है और आपका आधार कार्ड में नेम चेंज है तो ऐसे में आईडी रिकवर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ये चीज़ मैं आपको बता दूँ, ओके। तो इसलिए गाइज अगर आपका आधार कार्ड में नेम सेम है और आपका फेसबुक में भी नेम सेम है तो आप यहाँ पर, यहाँ पर आकर सीधा सा नेम लिखना है, आधार कार्ड में जो भी आपका नेम है यहाँ लिखना है और यहाँ पर आधार कार्ड का जो भी फोटो है आप यहाँ पर से आप कर लेना, ओके। आधार कार्ड का आप यहाँ पर से फोटो डाल देना और उसके बाद नीचे सेंड पर क्लिक कर देना। सेंड पर क्लिक कर, करोगे ना तो ऑटोमेटिक से जो है आपका यहाँ पर जो है जो भी है आपका प्रॉब्लम आपको 24 our to 48 our के अंदर आपका सॉल्व कर दिया जाएगा। आपके ईमेल पर जो पुराना वाला ईमेल है ना, यहाँ पर ये जैसे ही आप फिल कर दोगे ना तो इसके बाद Email Id वगैरह मांगा जाएगा, ओके। तो Email Id डाल देना, नए वाले Email Id पे आपको एक मेल आएगा जहाँ पर से आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। तो यही लास्ट ऑप्शन है गाइस जहाँ पर से आप अपने यहाँ पर जो है आप अपने फेसबुक को रिकवर कर सकते हो। और ये देखो ये जो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है ना सारे फ़ोन में नहीं आएगा। जो आपके फ़ोन पहले वाला फ़ोन था जिसमें आपने आईडी लॉगिन करके रखा हुआ था उसी फ़ोन में ये ज़्यादातर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का ऑप्शन आता है। मान लो अगर आप मेरे पास आओगे और मैं ट्राई करूंगा तो मेरे पास आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का ऑप्शन नहीं देगा, क्योंकि आपका आईडी है दोस्त तो आपके फ़ोन में ही खुलेगा, क्योंकि आपके फ़ोन में पहले लॉगिन था, क्योंकि मेरे फ़ोन में तो पहले लॉगिन नहीं था। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान दो, आप लोग आपका आईडी जो है यहाँ पर वापस आ जाएगा, ओके। तो फिलहाल मैंने आपको सारे ट्रिक बता दिया, बस आईडी पासवर्ड किसी को मत देना, प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ। अगर कोई आईडी पासवर्ड मांग रहा है तो उससे आईडी पासवर्ड मत देना गाइज, उससे आपका रिकवर तो होगा नहीं और आपका आईडी चला जाएगा, ओके। तो बाकी thank you, take care, subscribe कर देना अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगो। बाकी हाँ गाइज, आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए ज़रूरी है कि आपका आधार कार्ड में और फेसबुक में नेम सेम होना चाहिए, इसलिए बोलता हूँ भाई फेसबुक का क्यूट बच्चा अच्छा मत रखो भाई, नेम रखना है तो अपना रखो यार, दूसरा का नाम रख के क्या करोगे भाई। बाकी thank you, take care दोस्त, सब्सक्राइब कर देना अगर वीडियो अच्छा लगा और प्रॉब्लम नीचे कमेंट कर दीजिएगा।